Hello friends, welcome back to this channel. मैं Sandeep Kumar Soni आपका personality development के इस नए एपिसोड में स्वागत करता हूं। आज बात करूंगा आपसे छः ऐसे हैबिट के बारे में, सिक्स ऐसे हैबिट्स जो आपके लाइफ को चेंज कर सकते हैं या उनको आप चेंज करके आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ ऐसी हैबिट्स होती हैं जो हमें शायद नहीं करनी चाहिए, उसके बावजूद भी हम करते हैं। चलिए जानते हैं वो कौन सी ऐसी हैबिट्स हैं जिनको हम चेंज करके अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। पहले हैबिट के बारे में बात बात करता हूँ। पहला हैबिट है डोंट वॉच टीवी और play game before going to the bed. Friend, generally हमारी आदत होती है, बच्चों की आदत होती है, हम टीवी देखते हैं, टीवी में बहुत सारा सीरियल आता है, कभी डरावना सीरियल आता है या फिर किसी आ, कहानी को हम देखते हैं। टीवी में जब भी कोई किसी प्रोग्राम को बनाया जाता है वो इस तरीके से डिजाइन कर, कर किया जाता है कि आपके माइंड में जाके वो बिल्कुल छप जाता है, सेट हो जाता है। अक्सर आपने देखा होगा टीवी में मूवी देखें या कोई और चीज़ के देखें, हाँ, उसका इम्पैक्ट जो होता है, उसका जो इम्प्रेशन होता है बहुत लंबे समय तक हमारे ब्रेन के अंदर होता है, हमारे माइंड के अंदर होता है। जनरली ये बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। जब भी आप मतलब मीन्स टीवी देखते हैं, मैं तो यही बोलूँगा टीवी को ज़्यादा से ज़्यादा इग्नोर करिए, क्योंकि टीवी के अंदर कभी भी आपके डेवलपमेंट की चीज़ें नहीं दिखाई जाती हैं। जनरली टीवी के अंदर वो दिखाई जाता है जो लोग जो चीज़ वो जो दिखाना चाहते हैं। अगर आपको अपने इंप्रूवमेंट के ऊपर फ्रेंड्स काम करना है तो आप प्रीफर करिए आप यूट्यूब के देखिए, क्योंकि यूट्यूब या जो भी अदर सोशल मीडियाज होते हैं वहाँ पर वो देखेंगे जो आप देखना चाहते हैं, मीन्स अपने डेवलपमेंट से रिलेटेड चीज़ें। और यूट्यूब के अंदर एक खास बात यह भी है, सोशल मीडिया के अंदर ये खास बात क्या है कि आप जिस टाइप की चीज़ों को देखते हो वैसा ही वो आपको पुश करता है चीज़ों को देखने के लिए। अगर आप डेवलपमेंट की चीज़ें देखते हैं, नॉलेजफुल चीज़ें देखते हैं, तो वैसी चीज़ें आपको पुशअप करके वहाँ पे दिखाई जाती हैं, जिससे अपना आप ग्रोथ कर सकते हैं। तो इसलिए कभी भी आप जब भी सोने जाते हैं तो उस टाइम टीवी मत देखिए। टीवी देखने के बाद तुरंत बाद न सोइए या गेम खेलने के तुरंत बाद न सोइए। इससे क्या होता है कि जो हमारे माइंड को रिलैक्स करना चाहिए सोने के बाद, तो हमारा माइंड क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है टीवी या गेम वगैरह, जो लोग गेमिंग करते हैं वो इतना ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है हमारे ब्रेन के ऊपर कि सोने के बाद भी हमारा ब्रेन उसके ऊपर वर्क करता रहता है। वो चीज़ें ब्रेन के अंदर घूमती रहती हैं जो हमारे बॉडी को रिलैक्स करने नहीं देता है। क्योंकि सोने का मतलब होता है अपने ब्रेन को, अपने बॉडी को रिलैक्सेशन देना। जो जब हम ऐसा करके सोते हैं तो हमारी बॉडी, हमारा ब्रेन पूरी तरीके से रिलैक्स नहीं हो पाता। अगर बॉडी और हमारा ब्रेन अगर पूरी तरीके से रिलैक्स नहीं हो पाएगा तो अगले दिन पूरी एनर्जी के साथ हम वर्कआउट नहीं कर पाएंगे या डेली का जो भी रूटीन वर्क है उसको हम वर्क नहीं कर पाएंगे कंप्लीटली। ठीक है, वो एनर्जी हमें नहीं मिलेगी जो एनर्जी हमें पूरे दिन वर्क करने के लिए चाहिए। दूसरी हैबिट की बात करता हूँ, ये जनरली मेरे साथ भी बहुत ज़्यादा होता है और ये बहुत ही बैड हैबिट है। <clears throat> ठीक है, मैं भी इससे बाहर निकलने की पूरी तरह कोशिश कर रहा हूँ और ठंड में खैर ये ज़्यादा हैबिट होती है। ये है don't hit the snooze button in the alarm clock. जी हाँ फ्रेंड, हम अलार्म की क्लॉक की बात करें या मोबाइल की बात करें, इसमें जब हम अलार्म लगा के सोते हैं ना कि सुबह छः बजे उठना है, आठ बजे उठना है, नौ बजे उठना है, जो भी टाइमिंग हम लोग फिट करते हैं उस पर फिर बेल होता है, उसमें इनूज स्नूज का ऑप्शन आता है। मीन्स हम ये स्नूज कर देते हैं कि दस मिनट के बाद हम उठ जाएंगे। स्नूज जो बटन होता है वो दस मिनट के लिए पॉज कर देता है उस रिंग को और दस मिनट के बाद फिर रिंग स्टार्ट कर देता है एक्चुअली। तो जब हम स्नूज कर देते हैं तो हमें लगता है कि हम थोड़ी देर के बाद उठ जाएंगे। वो जो नींद होती है ना, वो दस मिनट, पंद्रह मिनट, आधे घंटे, एक घंटे के लिए जो हम स्नूज करते हैं, वो किसी काम की नींद नहीं होती, हमारे बॉडी की वो रिलैक्सेशन भी नहीं दे दे पाता। वो सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, आपका आपका अपने मन के ऊपर कंट्रोल नहीं होता, इसीलिए आप वो नींद लेते हैं। उस नींद का कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि जितना नींद आपको लेना होता, जितना नींद चाहिए होता है, वो पूरी हो चुकी होती है। अगर पूरी नहीं भी हुई है तो स्नूज वो बेल बजने के बाद आपका माइंड जो है वो एक्टिव हो चुका होता है, जग चुका होता है, और वो नींद आपके ब्रेन को रिलैक्सेशन नहीं देता है। तो अब वो नींद लें या ना लें, दोनों ही कंडीशन में क्या हो, माइंड को रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। तो इसलिए जो है आप ऐसी हैबिट डेवलप करिए कि वो स्नूज बटन आपको ना दबाना पड़े। अगर आपका रिंग मोबाइल का या अलार्म का रिंग करता है तो आपको तुरंत उठ जाना चाहिए। बहुत अच्छी हैबिट है। Don't skip the breakfast. Generally हम लोगों के अंदर हैबिट होती है, भाग दौड़ में क्या करते हैं, सुबह हम ब्रेकफास्ट नहीं करते, ऐसी हसल फ्री लाइफ में भागते रहते हैं और ब्रेकफास्ट को मिस कर देते हैं। ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप डिनर जो है वो कम कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, बट ब्रेकफास्ट हमेशा जो है आपको हैवी एंड अच्छा ब्रेकफास्ट लेना चाहिए, क्योंकि आप दिन का शुरुआत कर रहे होते हैं, आपको बहुत ही एक्स्ट्रा कैलोरी की, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप हैवी ब्रेकफास्ट लेंगे तो पूरे दिन आप एक्टिव होकर काम करते रहेंगे। चौथे नंबर पॉइंट की अगर मैं बात करूं, don't forget to prepare your cloth for the next day before one day night. Means कहने का मतलब यह है कि जब आपको जहाँ भी कल जाना है उसकी आपको प्लानिंग प्लानिंग तो पहले से ही रहती है कि भाई कल हमें काम पे जाना है, कल छुट्टी मारना है, कल घूमने जाना है। जहाँ भी जो भी वर्क आप करते हैं उसका जो कपड़ा होता है, क्लॉथ्स होता है, उसको निकाल के पहले ही प्रिपेयर करके आप रख दीजिए। ठीक है, सुबह सुबह क्या होता है, बहुत जल्दी होती है जाने की, हम क्या करते हैं डिसाइड ही नहीं कर पाते कौन सा कपड़ा पहनना, जो मिलता है। ऐसे में होता क्या है, प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या आती है कि जो मैचिंग अच्छी होनी चाहिए वो मैचिंग हमें personalitydevelopment में, जैसे हमने बताया था आपको कि कपड़े हम मैचिंग के साथ पहन सकते हैं चाहे तो, ठीक है, कपड़े हमारे पास होते हैं, बट जल्दीबाजी की वजह से हम क्या वो ध्यान नहीं, जो मिला वही पहन लेते हैं। फिर जैसे जो साफ दिखा, कई बार कपड़े साफ भी होते हैं तो प्रेस नहीं होते हैं, प्रेस ना होने की वजह से हम वैसे पहन लेते हैं कि चलो जो है वही पहन लेते हैं। बट अगर वही चीज़ एक दिन पहले अब रात में प्लान कर लिया कि कल हमें इस वर्किंग पर जाना है, ठीक है, तो उसके लिए ये कपड़ा बेटर रहेगा या इसके साथ ये मैचिंग फिट रहेगी, उस मैचिंग के हिसाब से उसको प्रेस कर लीजिए। अगर प्रेस नहीं है या जो भी प्रॉब्लम है, आप शू है शू पॉलिश कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जो भी आपकी ग्रूमिंग की चीज़ें हैं आप बाहर निकाल के रख दीजिए। सुबह उठे, प्रिपेयर होइए और वो ड्रेस आराम से ईजिली आप पहन के जा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। आपको मैं रियल में बताऊं, ये अपनी लाइफ में मैं प्रैक्टिस करता हूं, आपको इतना ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और इतना बेटर आप फील करेंगे ना एक दिन पहले कपड़ा निकाल के रखने से, मैं आपको बता नहीं सकता। ये चीज़ अपने प्रैक्टिस में आप लाइए, फिर आपको इसका बेनिफिट पता चलेगा। फिफ्थ पॉइंट की बात करता हूँ, don't go late on the work place. ये हैबिट मेरे साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है फील्ड में जो है, कई बार बस की वजह से, कई बार ट्रैफिक की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। जहाँ भी आप वर्क करते हैं वहाँ हमेशा टाइम पर पहुँचिए। ये देखिए एक हैबिट वाली बात होती है और कुछ नहीं। बहुत सारे लोग टाइम के बहुत ज़्यादा पाबंद होते हैं, आप अगर टाइम पे चीज़ें टाइम पे पहुँचेंगे तो टाइम पे चीज़ों को फिनिश कर पाएंगे। गो लेट मीन्स जो ये हैबिट है लेट जाने की, इससे क्या होता है हमारे खुद के अंदर एक अलग सा इरिटेशन होने लगता है, यार मैं लेट आया हूँ। खुद अब जो अगला वाला बंदा आप उसको कुछ बोल नहीं पाएंगे, अगर उसको डांटना भी तो है आप डांट नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप खुद लेट आए हैं। दूसरी बात क्या, आप लेट पहुंचेंगे तो आपको ऑफिस में अलग से सुना दिया जाएगा। अभी सुबह सुबह आपको वर्क ही स्टार्ट करना था और दूसरे आदमी ने आपको चार बार सुना दिया। अगर आप जॉब में, ऑफिस जॉब में रहते हैं तो फील्ड वर्क में रहते हैं, वहाँ लेट पहुँचेंगे तो आप काम लेट शुरुआत करेंगे और लेट में एंड करेंगे। तो फैमिली को जो टाइम आपको देना था वो टाइम आपने अपने वर्क में ही स्पेंड कर दिया। तो ये भी बहुत ही गंदी आदत होती है। तो इसको इम्प्रूवमेंट आप मतलब इसको इम्प्रूव किया जा सकता है, ठीक है। इसको चाहे तो आप इम्प्रूव कर सकते हैं। टाइम पे पहुंचना, चीज़ों को टाइम पे करना, जब कोई भी काम टाइम पे होता है तो ऑटोमेटिकली वो अच्छा ही होता है, ठीक है। इसमें मैं एक स्टेटमेंट अक्षय कुमार जो एक्टर है उसकी बात करूंगा। आप अगर अक्षय कुमार का आप लोग जो फॉलो करते हैं या उसका इंटरव्यू देखे होंगे तो अक्षय कुमार का कहना था वो क्योंकि बहुत ज़्यादा अर्ली मॉर्निंग उठते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, मीन्स अपने लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा फिट रहते हैं। उनका कहना कि हमारे पिक्चरों के सक्सेस का एक बहुत बड़ा राज ये है कि मैं पिक्चर को बहुत टाइम पे ख़त्म करता हूँ, टाइम पे उसकी मतलब शूटिंग पूरा कंप्लीट कर देता हूँ, प्रोडक्शन ए टू जेड सब कुछ हो, चालीस पैंतालीस या पचास दिन के अंदर आपने जान आप लोग जानते होंगे कि अक्षय कुमार की पिक्चर रिलीज हो जाती है। तो बोले मैं टाइम के अंदर पिक्चर को फिनिश कर देता हूँ, इसकी वजह से क्या होता है टाइम पर हमें जो रेवेन्यू जनरेट करना होता है अपनी पिक्चर से वो ईजिली हमें मिल जाता है, इसलिए हमारी पिक्चरें घाटे में नहीं जाती या पिक्चरों के साथ ऐसी कोई एज इट इज़ प्रॉब्लम नहीं आती। तो जनरली हम लोग पिक्चर टाइम पर रिलीज करते हैं, टाइम पे फिनिश करने की वजह से। साफ कहना है कि अगर टाइम पे अगर आप काम करते हैं तो वो काम अच्छा हो अच्छा ही होता है। चलिए सिक्स पॉइंट की बात करता हूँ। Six, never leave your home in anger. Means friend, जब भी आप अपना घर छोड़ते हैं, जब भी आप ऑफिस जाते हैं, वर्क पे जाते हैं, कभी भी घर से गुस्सा होकर नहीं निकलना चाहिए फ्रेंड। ये क्या होता है कि अगर गुस्से गुस्सा वाले मन से निकलते हैं या गुस्से में अपने घर से निकलते हैं तो आगे के काम भी गलत होने के चांसेस होते हैं, या गुस्से में आके बहुत कुछ कर जाते हैं जो चीज़ नहीं करना चाहिए। गुस्से में आके बहुत कुछ आप मार्केट के अंदर, फील्ड के अंदर, जो भी वर्क प्लेस है वहाँ वो चीज़ें कर जाते हैं जो चीज़ नहीं करना चाहिए, और बाद में हमें उस चीज़ को पछतावा होता है। तो अपने घर से जब भी निकलें, घर में एक जो भी आप जिसका भी पूजा करते हैं, अगर आप भगवान में या ईश्वर में या ऊपर वाले में विश्वास करते हैं, एक बार घर से निकलने से पहले उनको थैंक यू बोलिए और उनसे बोल के जाइए कि मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ और मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो, अच्छे से मेरा दिन बीते। और एक खुश मन से, एक अच्छे मन से घर को छोड़िए, घर को नमस्ते कहिए, शाम को आप घर से मिलने की बात करिए। इससे क्या होगा, आपका मन खुश रहेगा और जहाँ भी जाएंगे वहाँ पे अच्छा होता है। साथ ही साथ एक हमारे अंदर विश्वास होता है, अंदर ही अंदर एक एहसास होता है कि घर पे हमारा कोई वेट कर रहा है। साथ ही साथ जो घर पे हमारे ईश्वर हैं, भगवान हैं, जिसको भी आप पूजा करते हैं, जिसकी भी आप, जिसको भी आप मानते हैं, तो उसको आप बोल के जाते हैं तो एक सपोर्ट हमें, इंटरनल सपोर्ट जिसको बोलते हैं, बाई हार्ट हमें रहता है कि चलो यार कोई तो है हमारे सपोर्ट में, कोई है, ठीक है, कोई हमारा वेट कर रहा है, कोई हमारा केयर कर रहा है, ये थिंकिंग हमारे माइंड के अंदर रहती है और एक आपको बहुत ही अच्छा पॉजिटिव विचार आपके दिमाग में आता है या आपके माइंड में पॉजिटिविटी बनी रहती है इस तरह की चीज़ें करने से। अगर आप नहीं करते हैं, आप करके देखिए फ्रेंड, क्योंकि मैं भी जब अपने घर से निकलता हूँ, ये तो मेरी बहुत पुरानी हैबिट है, हमेशा कभी भी गुस्से में घर से नहीं निकलता हूँ और घर से हमेशा यही मान के चलता हूँ, भगवान से यही दुआ करके निकलता हूँ कि आराम से जा रहा हूँ, शाम को बहुत आराम से इत्मीनान से अपने घर पर वापस आऊँ, कोई प्रॉब्लम हमारी लाइफ में ना आए। ठीक है, ये तो मैं बहुत दिनों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, लेकिन आप लोगों की जानकारी लिए मैं बताना चाहता हूँ, जो लोग करते हैं बहुत अच्छी बात है, जो लोग नहीं करते हैं फ्रेंड, इसको प्रैक्टिस में आप लेके आइए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो फ्रेंड ये थे छः छः सिक्स इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसको अपनी लाइफ में फॉलो करके, डे टू डे लाइफ में फॉलो करके आप अपनी प्रोडक्टिविटी जो है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, किसी चीज़ को सोचने का नज़रिया बदल सकते हैं और अपनी लाइफ को अच्छा और बेटर बना सकते हैं, हेल्दी लाइफ आप जी सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पर्सनालिटी डेवलपमेंट के रिलेटेड, एटीट्यूड से रिलेटेड, कम्युनिकेशन से रिलेटेड इस चैनल के ऊपर कंटिन्यूअस वीडियो आने वाला है। Thanks for watching this video.